चलिए दोस्तों, आज मैं बनाती हूँ कढ़ी चावल, क्योंकि हमारा मन था कढ़ी चावल बना, खाने का तो मैं चलती हूँ बनाने कढ़ी चावल और बहुत ही टेस्टी कढ़ी। अगर आप ये रेसिपी अगर मेरे तरीके से एक बार बनाएँगे ना तो आप बार बार बना कर खाएँगे, इतनी टेस्टी बनती है ये कढ़ी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरा और मैंने लिया है आधी कटोरी बेसन है, जो मैं पकौड़ी छानने के लिए ले लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने बेसन ले लिया है और यहीं पे मैं डाल लेती हूँ स्वाद अनुसार नमक और नमक डाल करके और अच्छे से मिक्स कर देते हैं। बढ़िया से हमें मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद में अब मैं यहाँ डाल लेती हूँ थोड़ी सी चटपटी पकौड़ी बनाने के लिए। यहाँ पर मैं डाल लेती हूँ थोड़ी सी लाल मिर्च। तो लाल मिर्च मैंने कुटी हुई लाल मिर्च डाली है। अगर आपके पास बारीक वाली हो तो आप वो भी डाल लीजिए। और यहाँ पर मैंने कुटी वाली लाल मिर्च डाल करके अच्छे से मिक्स कर दिया है और मिक्स करके अब मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डालूँगी और बढ़िया पकौड़े के लिए पेस्ट तैयार कर लेती हूँ। अच्छा सा जितना ही अच्छा आप फेंटेंगे और उतनी अच्छी इसकी पकौड़ी बनेगी, एकदम बढ़िया फूली फूली। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इधर। तो मैं इधर रख देती हूँ गैस पे कढ़ाई और कढ़ाई में मैंने एक भर कर चम्मच तेल डाला है। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तब तक मैं अभी बेसन को और फेंट लेती हूँ और आप इसके देख सकते हैं इतना मुझे गाढ़ा रखना है और बहुत ही अच्छी एकदम फूली फूली पकौड़ी हमारी बनेगी। तो आप जितना अच्छा फेंटेंगे उतनी अच्छी इसकी पकौड़ी बनती हुई है। तो मैं यहाँ पर पकौड़ी बना लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ कढ़ाई में। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया था। तो यहाँ पर मैं सभी पकौड़ी इसी तरीके से हाथ की मदद से डाल देती हूँ। तो यहाँ पर पकौड़ी हमने डाल दी है और आप देख सकते हैं एकदम हमारी पकौड़ी कितनी बढ़िया मैंने छोटी छोटी डाली थी और देख सकते हैं कितनी बड़ी बड़ी हो गई हैं फूल के। तो चलिए मैं इनको एक साइड से सीख गई हैं तो मैं दूसरी साइड भी इनको सेक देती हूँ। तो इनको ब्राउन होने तक, हल्का सा ब्राउन होने तक मैं इनको उल्टाते पलटाते इसी तरीके से सेक लेती हूँ। तो हमारी पकौड़ी जो है ना, वो दोनों साइड अच्छे से सिक गई हैं तो ये मैं निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। तो दोस्तों, अगर ये रेसिपी आप, आप लोगों को पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मैंने प्लेट में के निकाल करके रख ली है और इधर मैं ले लेती हूँ एक कटोरी और मैंने कटोरी में आधी चम्मच हल्दी डाली है और मैंने आधी गिलास पानी डाला है। तो इसको हल्दी को अच्छे से मिक्स करके रख देते हैं एक साइड और मैं ले लेती हूँ थोड़ी सी मैंने मेथी ली है और थोड़ी मैंने राई के दाने लिए हुए हैं। इधर मैंने दो तीन हरी मिर्च और दो तीन कलियाँ लहसुन और कड़ी पत्ता ले लिया है। तो इधर हमारा तेल था ना काफ़ी तो मैंने निकाल दिया है और यहीं पे मैं डाल देती हूँ मेथी और राई। अच्छे से चटक गई है तो यहाँ पर मैंने कूच करके रखा था लहसुन तो वो भी मैं डाल देती हूँ। और यहाँ पर मैंने एक साइड रखा था कूच करके हरी मिर्च तो ये भी डाल देती हूँ और कड़ी पत्ते ढेर सारे डाल के अच्छे से चला लेते हैं। अब ये मैं थोड़ा सा इनको फ्राई कर लेती हूँ कम से कम दो मिनट तक।
तो यहाँ पर हल्का सा दो मिनट हो चुके हैं और हमारी सभी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई हैं। तो यहीं पे मैं डाल देती हूँ जो मैंने अभी घोल बना के रखा था ना हल्दी का, वो मैं डाल देती हूँ और डाल करके अच्छे से धीमी आंच में इसको दो मिनट, तीन मिनट तक पकने देते हैं, जिसमें कि हमारी हल्दी अच्छे से पक जाए और पकने के बाद में इसमें कच्चापन ना आए। तब तक इधर मैं कढ़ी के लिए आधी कटोरी बेसन लिया है और बेसन को मैं एकदम अच्छे से घोल लेती हूँ। तो यहाँ पर घोलने की मैंने चम्मच की मदद से अच्छे से इसको घोल लेती हूँ और घोलने के बाद में अब मैं इसमें एक ले लेती हूँ अमूल का मैंने छाछ लिया हुआ है और ये मैं ले लेती हूँ छाछ। तो यहाँ पर मैंने फाड़ करके और छाछ डाल लेते हैं। अच्छे से बेसन में मिक्स कर देते हैं और मिक्स करने के बाद में अब इधर मैं देख लेती हूँ हमारी हल्दी जो है ना अच्छे से पक गई है। तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ जो मैंने बेसन का घोल बना कर रखा है, ये मैं डाल देती हूँ और डालने के बाद में अच्छे से चलाती रहती हूँ, जिसमें कि चलाते रहेंगे इसलिए जिसमें कि जो हमारा मट्ठा है ना वो फटे ना और आपको लगातार इसी तरीके से चलाते रहना है। तो यहाँ पर जो बचा हुआ मट्ठा वो भी मैं डाल देती हूँ और डाल करके अच्छे से थोड़ा सा पानी और इसमें डाल देती हूँ, करीब एक गिलास। और यहाँ पर मैंने दो पैकेट मट्ठा यूज़ किया है और डेढ़ गिलास मैंने पानी यूज़ किया है और इसको मैं लगातार इसी तरीके से चलाती रहूँगी जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाती है। जब तक उबाल नहीं आएगी तब तक मुझे चलाना है जिसमें कि हमारी कढ़ी है वो फटे ना। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी कढ़ी में जो है ना उबाल आने लगी है। तो यहीं पे मैं डाल देती हूँ स्वाद अनुसार नमक, मैंने नमक नहीं डाला था। अब मैं डालूँगी उबाल होने ही पर आप नमक डालिएगा, इससे हमारी कढ़ी होती है ना वो फटती नहीं है। तो यहाँ पर उबाल अच्छे से आई थी तो मैंने नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार। और आप देख सकते हैं अभी बहुत ही पतली है, बहुत ही इसमें टाइम लगेगा कढ़ी पकने में। कम से कम करीब आधा घंटा हमें कढ़ी पकाने में टाइम लगेगा। दोस्तों आप जितनी अच्छी पकाएँगे कढ़ी उतनी अच्छी स्वादिष्ट बनती है। तो यहाँ पर उबाल बहुत तेज़ी से आ रही थी तो यहीं पे मैं डाल देती हूँ अपनी पकौड़ी जो मैंने पहले से फ्राई रखी थी निकाल करके। और यहाँ पर आधे घंटे बाद हमारी आप देख सकते हैं कढ़ी हमारी एकदम बन करके रेडी हो गई है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने बनाए हैं चावल और रोटी, बढ़िया से चलते हैं, फटाफट सर्व करते हैं। तो दोस्तों ये रेसिपी आप लोगों को हमारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करिएगा और हर दिन एक मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तो धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय। ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए, शेयर करिए।